So good morning everyone. आज का मेरा टॉपिक है boost your immunity with Vestige power of five की कैसे हम अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट कर सकते हैं Vestige की फाइव पावर से। देखते हैं कि Vestige की क्या फाइव पावर है जिससे हम अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है, जैसे कि आजकल हम देख रहे हैं कि ये कोविड नाइन्टीन का टाइम है और इसमें हर जगह हम न्यूज़पेपर में भी यही देख रहे हैं कि अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करो, क्योंकि अगर हमारी इम्यूनिटी इंक्रीज होगी या बूस्ट होगी तभी हम कोविड से फाइट कर सकते हैं। जैसे कि हम आजकल केसेस देख रहे हैं हॉस्पिटल्स में कि सपोज आज हंड्रेड केसेस आए हैं तो उसमें से कुछ रिकवर भी हो जाते हैं, तो क्या डिफरेंस है उनमें जो रिकवर हो रहे हैं और उनमें जिनकी डेथ हो गई है ड्यू टू कोविड। डिफरेंस सिर्फ इतना ही है कि जो रिकवर हो गए हैं उनका इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है, उनका इम्यून सिस्टम अच्छा है, और जिनकी डेथ हो गई it means उनका इम्यूनिटी वीक है। तो हमें क्या करना है, हमें अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करना है अगर हमें कोरोना वायरस से बचना है। कोरोना वायरस के टाइम में ही नहीं, वैसे भी हमें अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करके रखना चाहिए, क्योंकि आजकल जितनी भी डिसीजेज हम जो फैल रही हैं वो कोविड की वजह, कोविड में जो इम्यूनिटी की बात हो रही है, और वैसे भी हम देखते हैं जितनी भी डिसीज होती है वो मोस्टली हमारे वीक इम्यूनिटी सिस्टम की वजह से फैलती है। तो नेक्स्ट है कि अब हमने बहुत देख लिया इम्यूनिटी, तो इम्यूनिटी एग्जैक्टली होता क्या है? तो इम्यूनिटी क्या है? इम्यूनिटी हमारी बॉडी का एक डिफेंस सिस्टम होता है जो हमें एलर्जी, बैक्टीरिया या वायरस इससे बचाने के लिए मदद करता है। अगर हमारी इम्यूनिटी ही वीक होगी तो हमें जिस डिसीजेस जल्दी से लगेंगे। आजकल हम देख रहे हैं हर घर में किसी को हर टाइम कोल्ड रहता है, कफ रहता है या फीवर होता है, तो उसी के पीछे एक ही रीजन है कि उनकी इम्यूनिटी वीक है। तो हमें क्या करना है, अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करना है। इम्यूनिटी जो है ये एक इम्यूनीज वर्ड से डिराइव होती है जिसका मतलब होता है free, free from any diseases. Now ये हमारी बॉडी की एक एबिलिटी होती है जिससे हम अपनी बॉडी को किसी भी इन्फेक्शन से सेव कर सकते हैं। यहाँ पर मैं एक एग्जांपल देती हूँ। फॉर एग्जांपल, जैसे हम अपने कंप्यूटर्स या लैपटॉप में एक एंटीवायरस सिस्टम, अ, मतलब डेवलप करते हैं ताकि हमारा जो लैपटॉप या कंप्यूटर है वो किसी भी वायरस से बच सके। तो ऐसे ही हमारी बॉडी के अंदर एंटीवायरस सिस्टम है इम्यूनिटी। हमें अपनी इम्यूनिटी, हमारे अपने बॉडी के बेस को स्ट्रॉन्ग रखना है ताकि हम किसी भी डिसीज से बच सके। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि क्या-क्या फैक्टर्स हैं जो हमारे इम्यून सिस्टम को अफेक्ट कर रहे हैं। नंबर वन, अगर हम बात करें स्ट्रेस, तो आजकल सबकी लाइफ में किसी ना किसी बात का स्ट्रेस होता है। किसी को स्टडीज का स्ट्रेस है, किसी को अपने बिजनेस का स्ट्रेस है, तो स्ट्रेस का बहुत ज्यादा हमारे इम्यूनिटी पर इफेक्ट पड़ता है। नेक्स्ट है हाईली प्रोसेस्ड फूड। जो हम जितना भी हम बाहर का खाना खा रहे हैं उनसे क्या हो रहा है, हमारी बॉडी में, अ, अच्छे न्यूट्रिएंट्स तो नहीं आ रहे हैं, लेकिन हमारे न्यूट्रिएंट, हमारी बॉडी में बैड न्यूट्रिएंट्स आ रहे हैं जिनकी वजह से हमारा इम्यून सिस्टम वीक हो रहा है।
थर्ड पॉइंट है अल्कोहल। जो अल्कोहल लेते हैं या ड्रग्स लेते हैं उससे भी हमारे इम्यूनिटी पर बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ता है। फोर्थ पॉइंट है एक्सेसिव यूज ऑफ मेडिसिन। आजकल क्या हो रहा है कि थोड़ा सा भी फीवर हुआ या कोल्ड हुआ या कफ हुआ तो हम जल्दी से पेन किलर ले लेते हैं, और पेन किलर लेने से क्या हो रहा है, जो पेन किलर के एंड प्रोडक्ट्स होते हैं वो हमारे इम्यूनिटी को वीक कर रहे हैं। नेक्स्ट है लाइफस्टाइल। आजकल लोगों का लाइफस्टाइल इतना ज्यादा बिजी हो गया है कि ना तो वो टाइम पर खाना खा रहे हैं, ना वो टाइम पर एक्सरसाइज एक्सरसाइज कर रहे हैं, ना कुछ कर रहे हैं, तो उनका लाइफस्टाइल बहुत ज्यादा बिजी है। लास्ट है पुअर ईटिंग हैबिट्स। तो जो आजकल लोग लोग खाना खा रहे हैं वो न्यूट्रिएंट्स, उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स नहीं है, जिसकी वजह से हमारे इम्यूनिटी सिस्टम पर बहुत ज्यादा इफेक्ट्स पड़ रहा है। नेक्स्ट है कि कैसे हम अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। What are the ways to boost your immunity. Number one is adequate sleep, हमें प्रॉपर सोना चाहिए। Second is get vaccinations advised by doctors. जो डॉक्टर्स ने हमें वैक्सीनेशंस एडवाइस कर, करी हुई है वो हमें लेनी चाहिए। थर्ड है बैलेंस डाइट। बैलेंस ऐसी डाइट लेनी चाहिए जिसके अंदर सारे न्यूट्रिएंट्स हों। इट मीन बैलेंस डाइट का हमारी इम्यूनिटी पर काफी इफेक्ट पड़ता है। नेक्स्ट है स्टे अवे फ्रॉम स्ट्रेस, हमें स्ट्रेस से दूर रहना चाहिए। स्टे फिजिकली एक्टिव, हमें फिजिकली एक्टिव रहना चाहिए। Alcohol, tobacco and other drugs को हमें अवॉइड करना चाहिए। ड्रिंक एडिक्वेट वाटर, जो हमें एडिक्वेट पानी पीना चाहिए। प्रैक्टिस योगा एंड मेडिटेशन, एक हमें योगा एंड मेडिटेशन रोज करना चाहिए। अपने डायबिटीज एंड ब्लड प्रेशर पर हमें कंट्रोल करके रखना चाहिए और जो हमारे फैमिली मेंबर्स हैं उनके साथ हमें एक हेल्थी रिलेशनशिप बनाकर रखनी चाहिए। अब अगर मैं यहाँ पे एक आपसे क्वेश्चन पूछूं कि क्या जो ये तरीके हैं इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए, क्या आपकी इस लाइफस्टाइल में है? अगर मैं बात करूं एडिक्वेट स्लीप, तो आजकल कोई भी नहीं है जो प्रॉपर स्लीप ले रहा हो। किसी किसी को स्टडी करनी होती है रात रात तक या किसी का वर्क होता है तो वो प्रॉपर अपना स्लीप नहीं ले पा रहे। और बैलेंस डाइट तो कोई ले ही नहीं रहा, आजकल लोग टाइम पर खाना नहीं खा रहे, तो बैलेंस डाइट की क्या बात है यहाँ पे। और स्ट्रेस सबको होता है, तो हम कुछ भी ऐसा कर रहे हैं जिससे हमारी इम्यूनिटी को इम्यूनिटी स्ट्रांग हो सके। सबसे पहले यहाँ पे मैं वेस्टीज मैनेजमेंट का थैंक यू करना चाहती हूँ, जिन्होंने हमें वर्ल्ड क्लास क्वालिटी के प्रोडक्ट्स तो प्रोवाइड कराए ही, उसके साथ साथ हमारी हेल्थ पर भी प्रॉपर ध्यान दिया, because as we know health is wealth. तो देखते हैं कि क्या पावर है वेस्टीज की फाइव, जिससे हम अपने इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट कर सकते हैं। So number one is colostrum, second noni, third spirulina, fourth amla and last is aloe vera. So these are the five supplements. Next है सप्लीमेंट्स, बता दिया सप्लीमेंट्स, लेकिन सप्लीमेंट्स होता क्या है? Supplements, what is supplement? Supplement क्या होता है? बेसिकली हम आजकल देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा डिसीजेस फैल रही हैं, डिसऑर्डर्स फैल रहे हैं, जिसकी वजह से लोग बीमार हो रहे हैं। तो यहाँ पे बेसिक प्रॉब्लम क्या है, लोग क्यों बीमार पड़ रहे हैं? तो बेसिक प्रॉब्लम न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी है, क्योंकि आजकल हमारा लाइफस्टाइल इतना बिजी हो गया है कि हम प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स अपनी डाइट में ऐड नहीं कर रहे। तो न्यूट्रिएंट्स क्या है? न्यूट्रिएंट्स वही वही न्यूट्रिएंट्स को ऐड करते हैं हमारी डाइट में, जो हमारे रोज जो हम खाना खा रहे हैं उसमें जो भी न्यूट्रिएंट्स की कमी रह जाती है उसको उस ऐड करते हैं हमारे फूड के अंदर, वो है सप्लीमेंट्स। तो सप्लीमेंट्स हमें Vestige ने कैप्सूल्स के फॉर्म में प्रोवाइड कराया है। ये इजी टू कैरी है। अगर आपके पास ऐसा फूड लेने का टाइम नहीं जिसके अंदर न्यूट्रिएंट्स है तो आप Vestige के कैप्सूल्स ले सकते हैं जो इजी टू कैरी है, कहीं भी आप अपने बैग में कैरी करके उसको ले जा सकते हैं। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि why there is a need of supplement, कि सप्लीमेंट की जरूरत है क्या। हम देख रहे हैं कि आजकल जो है पॉपुलेशन तेजी से बढ़ रहा है और इस बढ़ते हुए पॉपुलेशन की वजह से सबको खाना प्रोवाइड करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो रहा है। और बात करें पॉपुलेशन तो बढ़ ही रहा है, साथ साथ पॉल्यूशन भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है और पॉल्यूशन की वजह से जो हमारी सॉइल की क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो रही है। स्ट्रेस एंड बिजी लाइफस्टाइल, हमारा लाइफस्टाइल इतना बिजी है, इतना स्ट्रेस भरा है कि हम एक अच्छा फूड नहीं ले पा रहे हैं। और बात करूं टॉक्सिसिटी, आजकल हमारे एनवायरनमेंट में इतना टॉक्सिसिटी फैल रही है जिसकी वजह से हमें वो क्वालिटी का फूड प्रोवाइड नहीं हो पा रहा है जो हमें प्रॉपर अपनी डाइट में चाहिए। Last one is poor eating habits. हमारे खाना खाने, जो हम खाना खा रहे हैं उसके अंदर प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स ही नहीं है जो हमारे डेली रिक्वायर डेली रिक्वायरमेंट होते हैं, वो न्यूट्रिएंट्स हमारी डाइट में है ही नहीं, तो इसलिए हमें सप्लीमेंट्स की जरूरत है। नेक्स्ट है what are the benefits of supplements, कि सप्लीमेंट्स के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। So number one is prevents disease, ये हमें बीमारियों से रोकता है। कैसे रोकेगा? अगर हम प्रॉपर, जो हमें प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स रिक्वायर है हमारी डाइट में डेली, अगर वो हमें मिल जाएंगे तो हम डिसीजेस तो, तो बचे ही रहेंगे। सेकेंड है बेनिफिशियल फॉर ओवरऑल हेल्थ, ये हमारी ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है और ये हमें डेफिशिएंसी, किसी भी डिसीज की डेफिशिएंसी से बचाता है। जैसे आजकल लोगों में बहुत ज़्यादा कैल्शियम की डेफिशिएंसी आ रही है या और मिनरल्स की, तो इस इसको हमें बचाता है। नेक्स्ट है provide additional nutrients in our diet, ये हमारी डाइट में एडिशनल न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है ताकि हम डिसीज से बचे रहें। And last is help in managing some health conditions. जो हेल्थ कंडीशंस आजकल हो रही हैं, जैसे हम देख रहे हैं हर घर में किसी को डायबिटीज है, किसी को ब्लड प्रेशर या हार्ट की डिसीज है, तो उसको मैनेज करने में हमें हेल्प करता है। तो इसलिए हमें सप्लीमेंट्स की इंपॉर्टेंस को समझना चाहिए इस बिजी लाइफस्टाइल में। नेक्स्ट है फर्स्ट ऑफ ऑल एक क्वेरी है जो लोगों को हम रिकमेंड करते हैं जब सप्लीमेंट्स, तो वो ये कहते हैं कि हम डॉक्टर्स की एडवाइस से सप्लीमेंट्स को लेंगे। तो सबसे पहले मैं आप सबको ये बताना चाहती हूँ कि डॉक्टर्स की एडवाइस से हम मेडिसिन लेते हैं। क्यों? क्योंकि मेडिसिन और सप्लीमेंट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। जो सप्लीमेंट्स होता है वो नेचुरल बेस्ड प्रोडक्ट होता है, नेचुरल चीज़ों से बनाया जाता है, लेकिन जो केमिकल, जो मेडिसिन होती है वो केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट होती है, उनके अंदर कुछ केमिकल्स होते हैं जो हमारी बॉडी पर रिएक्ट कर सकते हैं। इसलिए हमें मेडिसिन को डॉक्टर्स की एडवाइस से लेना चाहिए। अब सेकंड बात ये आती है कि वो कुछ कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि वेस्टीज को वेस्टीज के सप्लीमेंट्स को कुछ सर्टिफिकेट प्रोवाइड नहीं है। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बताना चाहती हूँ कि वेस्टीज के सप्लीमेंट्स है, उनको ऐसे ऐसे सर्टिफिकेट्स प्रोवाइड हैं जो बहुत कम कंपनीज़ को मिलते हैं। अगर हम बात करें 2006 में 2006 में वेस्टीज ने आईएसओ सर्टिफिकेट रिसीव किया था। 2008 में वेस्टीज एक prestigious health food and dietary supplement association का पार्ट बना। इन 2009 Vestige ने good manufacturing practices certificate receive किया। 2010 में Vestige ने certificate of excellence in productivity, quality, innovation and management certificate receive किया by the Institute of Economic Studies. And last one is in 2011 Vestige receive upgraded ISO certificates. So these are the certificate. First one certificate is Vestige ISO certificate. Vestige को ISO certificate provide है। Second certificate है certificate of conformity कि जो ये products हैं ये हमारे best quality के हैं, ये best certificate of conformity है। थर्ड सर्टिफिकेट हलाल सर्टिफिकेट जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत रेयर कंपनीज को ये सर्टिफिकेट प्रोवाइड होता है। Now what is हलाल सर्टिफिकेट, कि हलाल सर्टिफिकेट है क्या? सो, हलाल सर्टिफिकेट होता है कि जो वेस्टीज के सप्लीमेंट्स हैं उनके अंदर कोई भी एनिमल एक्सट्रैक्ट नहीं है, क्योंकि कुछ लोग वेजिटेरियन होते हैं प्रॉपर, उनको इस बात के अगेंस्ट होते हैं कि कैप्सूल्स में कोई भी एनिमल एक्सट्रैक्ट ना हो। तो ये सर्टिफिकेट ये बात प्रूव कर रहा है कि इस जो ये सिक्स सप्लीमेंट्स हैं इनके अंदर कोई भी एनिमल एक्सट्रैक्ट नहीं है। नेक्स्ट में आते हैं सप्लीमेंट्स की तरफ। तो सबसे पहले सप्लीमेंट में हमारा आता है वेस्टीज नोनी। जैसे कि इसमें एक लाइन भी लिख रही है कि लॉकडाउन में इम्यूनिटी बूस्ट करो ना, हेल्दी रहो ना। जैसे कि हम बात करते हैं कि आजकल जो है लोग पैनिक हो रहे हैं, तो मैं यहाँ पे एक लाइन बोलना चाहती हूँ, प्रिवेंट नॉट पैनिक। बचिए, कोई बात नहीं, प्रॉब्लम आई है उससे बचिए, पैनिक मत होइए। वेस्टीज ने हमें सप्लीमेंट्स प्रोवाइड कर रहे हैं, प्रॉपर तरीके से सप्लीमेंट्स लीजिए और कोरोना से प्रिवेंट होइए। नेक्स्ट आता है व्हाट इज नोनी। नोनी है क्या? सो, नोनी एक फ्रूट होता है जिसके फायदे हमारे शरीर पे बहुत ज्यादा पाए गए हैं। इसकी इंपॉर्टेंस 2000 ईयर से आयुर्वेद आयुर्वेदा के अंदर है और नोनी के अंदर सबसे ज्यादा मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। Antioxidant, vitamin C and potassium, ये तीनों चीजें नोनी के अंदर सबसे ज्यादा मात्रा में पाई जाती है। और नोनी के अंदर जेरोनाइन नाम का एक केमिकल कंपोनेंट होता है। उसका काम क्या है, ये सबसे पहले तो हमारे सेल्स को क्लीन करता है, साफ करता है, क्योंकि हमारे सेल्स में डर्ट होती है, कोई गंदगी आ जाती है, तो सबसे पहले उसका काम क्या है, वो सेल्स को क्लीन करता है। जब वो सेल्स क्लीन, मान लीजिए कि आपके पास कोई सेल्स है, उस पोर्स में कोई गंदगी घुस गई, तो हम जो न्यूट्रिएंट्स लेते हैं वो प्रॉपर तरीके से हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं होते। क्यों? क्योंकि वो पोर्स में गंदगी है, वो थोड़े बहुत तो न्यूट्रिएंट्स पास हो जाएँगे, लेकिन जो बच गए वो नहीं होते। तो नोनी का काम यही है कि जो जेरो नाइन है वो सेल्स को क्लीन करता है, पोर्स को एनलार्ज करता है ताकि जो न्यूट्रिएंट्स है वो इजीली हमारी बॉडी में चले जाएं, सेल में एंटर कर जाएं और इसके हमें बहुत ज्यादा फायदे मिले। नेक्स्ट है नोनी के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। सो आर्थराइटिस, अगर हम बात करें जिनको भी जॉइंट मोबिलिटी, स्टिफनेस या जॉइंट हेल्थ की प्रॉब्लम है तो नोनी वहां पे बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है। सेकेंड है अस्थमा, जिनको भी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है वहां पर अस्थमा बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है। ब्लेमिशेस, किसी को भी एक में एक्ने की प्रॉब्लम है वहां पर भी हम नोनी को दे सकते हैं। ब्रोकन बोन्स की प्रॉब्लम में नोनी को दे सकते हैं। कैंसर मेन इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कैंसर, नोनी कैंसर में बहुत ज्यादा यूजफुल है। क्यों? क्योंकि जो नोनी है वो कैंसर की ग्रोथ को रोक देता है। नेक्स्ट है diabetes and high blood pressure, headache, जिनको भी डायबिटीज की प्रॉब्लम है, हाई ब्लड प्रेशर या हेडेक की प्रॉब्लम है तो वहां पर भी नोनी बहुत ज्यादा यूजफुल है। नेक्स्ट है हेयर लॉस, किसी को भी हेयर लॉस की प्रॉब्लम है वहां पर नोनी हम उसको रिकमेंड कर सकते हैं। इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, कॉन्स्टिपेशन, पैरासाइट एंड डायरिया की प्रॉब्लम है तो वहां पर भी हम नोनी को रिकमेंड कर सकते हैं। नेक्स्ट है infection and viruses, it is related to immune system. अगर हमारा इम्यून सिस्टम वीक है, इन्फेक्शन या वायरसेस हमारी बॉडी में बार बार आते रहते हैं तो वहां पर हम नोनी को दे सकते हैं। नेक्स्ट है ट्यूमर, ट्यूमर में भी ये बहुत ज्यादा हेल्पफुल है, ये ट्यूमर की ग्रोथ को वहीं रोक देता है। पेन, किसी को मेंस्ट्रुअल क्रैम्पिंग में पेन या चाइल्ड बर्थ में पेन है तो वहां पर हम नोनी को दे सकते हैं। नेक्स्ट है किसी को भी टीथ से कोई रिलेटेड प्रॉब्लम है तो वहां पर भी नोनी बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है। नेक्स्ट हम बात करते हैं डोसेज ऑफ Vestige नोनी की, Vestige नोनी की क्या क्या डोसेज है। सो वन और टू कैप्सूल्स, एक से दो कैप्सूल दिन में दो बार, इट मीन्स हम थ्री टू फोर कैप्सूल्स एक दिन में ले सकते हैं। लेकिन कब? बिफोर एंड बिफोर मील, खाना खाने से आधे घंटा पहले हमें ये लेना है। और इसकी कुछ रिस्ट्रिक्शन है क्योंकि हमने पहले भी देखा कि नोनी के अंदर एंटीऑक्सीडेंट पोटेशियम सबसे ज्यादा होता है, तो जो लोग जिनको डाइट में पोटेशियम लेने के लिए मना किया गया है या जिनको किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम है उनको नोनी को अवॉइड करना है। नेक्स्ट इम्यूनिटी बूस्टर आता है हमारा Vestige spirulina. So now what is spirulina? Spirulina है क्या? तो स्पायरुलिना काई को कहते हैं, जैसे पानी में हम देखते हैं काई जम जाती है, ऐसे ही समुद्र के अंदर जो काई होती है उसको स्पायरुलिना कहते हैं। ब्लू ग्रीन एल्गाई को हम स्पायरुलिना कहते हैं और ये बहुत टाइम से यूज हो रहा है। स्पायरुलिना के अंदर टेन टाइम्स ज्यादा बीटा कैरोटीन होता है as comparison to carrot. Now beta carotene क्या होता है? जो आजकल हम देख रहे हैं कोविड नाइनटीन के टाइम पर जो भी डॉक्टर्स ट्रीट कर रहे हैं पेशेंट को, वो क्या कर रहे हैं, वो बीटा कैरोटीन की हाई डोसेज दे रहे हैं इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए, और विटामिन सी की भी हाई डोसेज दे रहे हैं इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए। अगर और स्पायरुलिना ने, स्पायरुलिना के अंदर पहले ही बीटा कैरोटीन है तो ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। और कैरेट के फायदे तो आपको पता है, ये हमारी आई साइट के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। और स्पायरुलिना के अंदर 55 टू 77% प्रोटीन है, इसके अलावा 18 एसेंशियल अमीनो एसिड हमें मिलते हैं।
इसके अंदर जीएलए गामा लाइनो लाइनोलिक एसिड पाया जाता है, जो एक एसेंशियल फैटी एसिड है जो हमारी बॉडी में फैट को मेंटेन करके रखता है। और इसके अंदर essential vitamins like vitamin B, vitamin C and vitamin E है। Essential minerals potassium, calcium, chromium, copper, iron and magnesium है। क्योंकि हमने देखा कि पोटेशियम के अंदर सारे एसेंशियल मिनरल्स और सारे एसेंशियल प्रोटीन्स है, इसलिए ये स्पाइरुलिना को हम मल्टीविटामिन मल्टी मिनरल कैप्सूल्स भी कहते हैं। और ये एक प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट है, तो ये कंप्लीट वेजिटेरियन है। Now next is who should take spirulina. Spirulina को कौन-कौन कंज्यूम कर सकता है? Number one is children and teenagers. जो भी टीनेजर्स हैं थर्टीन इयर्स के बाद वो स्पाइरुलिना को ले सकते हैं। सेकंड है प्रेग्नेंट वुमेन को हम स्पाइरुलिना दे सकते हैं। सीनियर सिटीजन्स, अगर हम बात करें सीनियर सिटीजन्स की, तो आजकल क्या हो रहा है, due to ageing senior citizens के अंदर न्यूट्रिएंट्स की डेफिशिएंसी होती जा रही है, जिनकी वजह से उनको पेन होता है बॉडी में, तो इसलिए सीनियर सिटीजन्स को हमें स्पाइरुलिना देना चाहिए। Next is sport love sports lover, जिनको भी जो भी गेम खेलते हैं या स्पोर्ट्स से रिलेटेड हैं उनको भी हम स्पाइरुलिना दे सकते हैं। नेक्स्ट है जो स्पेशली वेजिटेरियन, जो वेजिटेरियन है उनको हमें स्पाइरुलिना जरूर देना चाहिए, क्योंकि उनकी डाइट में कुछ न्यूट्रिएंट्स की कमी रह जाती है, जिसकी वजह से हमें उनको स्पाइरुलिना देना चाहिए। नेक्स्ट है पीपल विथ बिजी लाइफस्टाइल, ऐसे लोग जिनका लाइफस्टाइल बहुत ज्यादा बिजी है, जो टाइम पर खाना नहीं खा रहे, टाइम पर वो डाइट नहीं ले पा रहे, जिसके अंदर न्यूट्रिएंट्स है, उसको उन लोगों को भी हम स्पाइरुलिना दे सकते हैं। And last one is recovery patient, वो पेशेंट जो अभी अभी किसी डिसीज से रिकवर हुए हैं उनको भी हम स्पाइरुलिना दे सकते हैं। नाउ स्पाइरुलिना के बेनिफिट्स क्या है? स्पाइरुलिना हमें जनरल वीकनेस, किसी को थकावट या फटीग की प्रॉब्लम है वहां पे हम स्पाइरुलिना दे सकते हैं। कोई भी स्किन प्रॉब्लम है एक्ने की या ड्राई स्किन की, तो वहां पर भी हम स्पाइरुलिना दे सकते हैं। डायबिटीज की प्रॉब्लम में दे सकते हैं। एनीमिया, जैसे कि हम एनीमिया खून की कमी, जैसा कि आजकल सब मोस्टली लेडीज के अंदर एनीमिया की प्रॉब्लम हो रही है, तो वहां पर भी हमें हम स्पाइरुलिना दे सकते हैं। किसी को मेमोरी लॉस है, वहां पर यादाश्त की कमी है, वहां पर दे सकते हैं। किसी की आई साइट वीक है, आजकल तो बच्चों की आई साइट इतनी वीक हो रही है, बड़ों की, तो वहां पर हम स्पाइरुलिना दे सकते हैं। किसी को हाइपर एसिडिटी की प्रॉब्लम है वहां पर दे सकते हैं। अल्सर्स की प्रॉब्लम है वहां पर हम दे सकते हैं। Now dosage of Vestige spirulina की स्पाइरुलिना के डोसेज क्या है? सो वन और two capsules twice a day, एक से दो कैप्सूल्स हम दिन में दो बार ले सकते हैं। अवॉइड इफ, कब अवॉइड करनी है? जब कोई पर्सन किसी को थायराइड है वहां पर हमें ये अवॉइड करना है। किसी if you have allergies to sea food, किसी को सी फूड या सी वीड से एलर्जी है वहां पर अवॉइड करना है। क्यों? क्योंकि जो स्पाइरुलिना है वो समुद्र की काई से ही बनाए गए हैं, इसलिए जिस, जिसको भी एलर्जी है सी फूड से वहां पे अवॉइड करना है। किसी को हाई फीवर है वहां पर हमें अवॉइड करना है।
किसी का एबनॉर्मल लेवल है यूरिक एसिड का वहाँ पर, और किसी को किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम्स है वहाँ पर हमें स्पायरुलिना को अवॉइड करना है। Now next immunity booster is Vestige colostrum and it is one of my favorite product. मैं तो इसको रोज लेती हूँ, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, हमें इसको सब बच्चों को देना चाहिए, बहुत अच्छी इससे इम्यूनिटी हमारी बूस्ट होती है। तो समझते हैं कि कोलेस्ट्रम है क्या। सो कोलेस्ट्रम, कोलेस्ट्रम जो मदर का फर्स्ट मिल्क प्रोड्यूस होता है उसको हम कोलेस्ट्रम कहते हैं, और इसके अंदर बहुत ज्यादा अमाउंट में एंटीबॉडीज और प्रोटीन्स मिलता है जो किसी भी छोटे बच्चे को डिसीजेस से या एलर्जी से फाइट करने में हेल्प करता है। इसके अंदर 100 टाइम्स मोर एंटीबॉडीज होती हैं रेगुलर मिल्क में। एंटीबॉडीज क्या होती हैं? एंटीबॉडीज ही ऐसी आ, कह सकते हैं चीज है जिससे हम जिससे हम डिसीजेस से बचते हैं। तो इसके अंदर 100 टाइम्स मोर एंटीबॉडीज है as comparison to regular milk. Next है, इसके अंदर बहुत ज्यादा अमाउंट में विटामिन्स एंड मिनरल्स हैं जो हमारे इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। अब कोलेस्ट्रम कहाँ कहाँ पे बेनिफिट्स हैं, इसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं। सबसे पहला बेनिफिट्स तो यही है कि ये हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। और सेकंड है ये इन्फ्ले कंट्रोल इन्फ्लेमेशन, कोई भी किसी को इन्फ्लेमेशन की प्रॉब्लम है, एलर्जी की प्रॉब्लम है, तो वहां पर ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये हमारे सेलुलर टिश्यू को रिपेयर करता है, उनको रिबिल्ड करता है, हमारी हेल्थ को रिस्टोर करता है, जो न्यूट्रिएंट हम ले रहे हैं उसको इम्प्रूव करता है, हमारे बोन मास को इंक्रीज करता है, स्किन की इलास्टिसिटी को रिस्टोर करता है, हमारी बॉडी को एनर्जी देता है, हमारी मेमोरी को इंक्रीज करता है। और लास्ट है नॉर्मलाइज द फैट यूसेज, जो हम फैट ले रहे हैं उसको मेंटेन करता है, उसको कंट्रोल में रखता है। Now dosage of Vestige colostrum के क्या डोसेज हैं? Two capsules twice daily, it means हमें फोर कैप्सूल्स एक दिन में लेनी चाहिए। नेक्स्ट प्रोडक्ट आता है बूस्ट योर इम्यूनिटी में एलोवेरा। एलोवेरा तो हम सभी जानते हैं, 2000 ईयर से हम एलोवेरा का यूज करते आ रहे हैं। एलोवेरा के अंदर ऐसे बहुत सारे इफेक्ट पाए गए हैं जैसे कि anti microbial, antiseptic and anti inflammatory, ऐसे कई बेनिफिट्स एलोवेरा हमें देता है। एलोवेरा के अंदर ग्लूकोमानस, आर्बिनन्स एंड गैलेक्टन्स हैं जो क्या करते हैं, ट्यूमर सेल को खत्म करते हैं और हमारे जनरल हेल्थ को भी प्रमोट करते हैं और डाइजेस्टिव सिस्टम को स्टिमुलेट करने में इस एलोवेरा हेल्प करता है। नेक्स्ट है एलोवेरा के क्या क्या बेनिफिट्स हैं। So number one is reduce inflammation, किसी को इन्फ्लेमेशन की प्रॉब्लम है तो ये उसको रिड्यूस करता है। सेकंड है हार्ट बर्न या एसिड रिफ्लेक्स, क्योंकि एलोवेरा बहुत ठंडा होता है इसलिए एसिडिटी की प्रॉब्लम को, हार्ट बर्न की प्रॉब्लम को कम करता है। हमारी ओरल हेल्थ को मेंटेन करता है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, कैंसर के रिस्क को कम करता है। एलोवेरा हमारे कैंसर के ग्रोथ को कम करता है। और हेयर ग्रोथ तो हम इसको बचपन से ही सुनते आ रहे हैं कि हेयर के लिए बहुत ज़्यादा और हमारे फेस के लिए जैसे पिंपल्स हो जाते हैं उसमें भी एलोवेरा बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। नेक्स्ट है ये एज, जो एजिंग के साइन साइन होते हैं उसको प्रिवेंट करता है, हमारे स्किन को मॉइस्चराइज करता है, सनबर्न से हेल्प करता है, टैनिंग को रिड्यूस करता है और हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को क्लीन करता है और एक हमें ऐसी फीलिंग देता है, हमारे बॉडी के वेट को ये मेंटेन करके रखता है। Now dosage of Vestige aloe vera, aloe vera के क्या क्या डोसेज हैं? तो वन और two capsules twice a day, it means three to four capsules हम एक दिन में इसको ले सकते हैं। नेक्स्ट प्रोडक्ट आता है हमारा आंवला। आंवला तो सबको ही पता है कि क्या होता है। तो आंवला के जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट माना गया है, क्यों? क्योंकि आंवला के अंदर विटामिन सी होता है, इसलिए इसको एक इम्पोर्टेंट न्यूट्रिएंट माना गया है। आंवला के अंदर थर्टी टाइम्स ज़्यादा विटामिन सी होता है एज कंपैरिजन टू ऑरेंज, और आंवला को इंडियन गुसबेरी भी कहते हैं। इसके इसके अंदर कैल्शियम, फास्फोरस और आयरन की जो अमाउंट है वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा है और आंवला के अंदर एंटीऑक्सीडेंट की अमाउंट भी बहुत ज़्यादा है। नाउ आंवला के क्या क्या बेनिफिट्स है? सो, आंवला हमारी स्किन के लिए और हेयर के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट है और ये एक कूलिंग एजेंट की तरह एक्ट करता है, हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करता है हमें, क्योंकि इसके अंदर विटामिन सी है इसलिए कोल्ड से और कफ से फाइट करने के लिए हमारी हेल्प करता है, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को ये डिटॉक्सीफाई करता है और जीआई ट्रैक को भी डिटॉक्सीफाई करता है और ये एसिडिटी को कम करता है, एक पीएच लेवल हमारे स्टमक में बनाए रखता है जिसकी वजह से एसिडिटी मेंटेन रहती है और ये हमारे गैस्ट्रिक जूस के स्टिमुलेशन को भी इंक्रीज करता है। Now what are the dosage? तो डोसेज है वन और two capsules twice a day, एक से दो कैप्सूल्स हम एक दिन में ले सकते हैं, इट मीन्स एक two three to four capsules हम एक दिन में ले सकते हैं। और लास्ट में मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि कुछ लोग ये सोचते हैं कि अभी हम क्यों ले, हमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम ना हो इसलिए हमें सप्लीमेंट लेने हैं और इससे हमारी इम्यूनिटी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा इंक्रीज होगी और हम डिसीज से बचे रहेंगे। So thank you so much.